हलो फ्रेंड्स इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है इस वीडियो में हम जानेंगे गुस्से का इंग्लिश मीनिंग क्या होता है गुस्से का इंग्लिश मीनिंग होता है एंगर एंगर इसे एक्जामपल से समझते हैं Example, He did not listen to anything in anger. उदार, उसने गुस्ते में कोई बात नहीं सुनी. इसे के साथ इस वीडियो में बस इतना ही. अब आप मुझे comment box में बताईए, नफरत का English meaning क्या होता है. Thank you.